ओडिशा के पुरी में भगवान जगन्नाथ मंदिर का पवित्र रत्न भंडार 4 दशक बाद आज खुलने जा रहा है। आज रत्न भंडार में रखे रत्नों की मरम्मत किए जाने के साथ उनकी गिनती भी की जाएगी। महाप्रभु जगन्नाथ के रत्न भंडार में मौजूद आभूषणों की संख्या, गुणवत्ता, वजन, फोटो चित्र संबंधित डिजिटल कैटलॉग भी तैयार किया जाएगा, जिसे भविष्य में एक संदर्भ दस्तावेज के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। इन तमाम प्रक्रियाओं में धार्मिक भावना, स्वच्छता और पारदर्शिता को अहमियत दी जाएगी। इस संदर्भ में पेश एसओपी मंदिर प्रशासन को सौंप दी गई है। साथ ही श्री मंदिर के मुख्य प्रशासक को जरूरत के हिसाब से काम करने को कहा गया है। जो 4 दशक बाद आज रत्न भंडार खोला जाएगा और कहा यह जा रहा है कि इसमें करोड़ों से भी ज्यादा के आभूषण हैं जो आज गिनती की जाएगी और उसके बाद ये सारा आंकड़ा सामने आ जाएगा।
उड़ीसा के पुरी में भगवान जगन्नाथ मंदिर का पवित्र रत्न भंडार दशकों बाद आज खुलने जा रहा है। आज रत्न भंडार में रखे रत्नों की मरम्मत किए जाने के साथ उनकी गिनती भी की जाएगी। महाप्रभु जगन्नाथ के रत्न भंडार में मौजूद आभूषणों की संख्या, गुणवत्ता, वजन, फोटो चित्र संबंधित डिजिटल कैटलॉग भी तैयार किया जाएगा, जिसे भविष्य में एक संदर्भ दस्तावेज के तौर पर इस्तेमाल किया जाएगा। इन तमाम प्रतिक्रियाओं में धार्मिक भावना, स्वच्छता और पारदर्शिता को अहमियत दी जाएगी। इस संदर्भ में पेश एसओपी मंदिर प्रशासन को सौंप दी गई है। साथ ही श्री मंदिर के मुख्य प्रशासक को जरूरत के हिसाब से काम करने को कहा गया है। गौरतलब है कि रत्न भंडार आखिरी बार साल 1978 में खोला गया था। भगवान के रत्न भंडार को आज निश्चित तौर पर खोले जाने का दिन तय किया गया है। सरकार ने यह भी तय किया है कि कौन किस समिति में होगा, प्रत्येक काम को विधि सम्मत किया जाएगा। मूल्यांकन के लिए विशेषज्ञों को बाद में शामिल किया जाएगा। एएसआई की टीम के साथ साथ प्रमुख विशेषज्ञ भी मौजूद रहेंगे। इसके साथ ही स्नेक हेल्पलाइन और स्वास्थ्य विशेषज्ञ भी मौके पर मौजूद रहेंगे।
तो 40 साल बाद लगभग ये जो रत्न भंडार है ये खुलने जा रहा है और उसके लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं।